तो नमस्कार मेरे भाइयों, ये लास्ट चैप्टर है जो अपन को बहुत स्ट्रांगली करना है। ये जो पोर्शन है थोड़ा सा थ्योरेटिकल है, मैं चाहता हूं कि इसको सेपरेटली करवा दूं सो that कोई शंका ना रह जाए या शक ना रह जाए कि अपन ने कुछ भी छोड़ा है। इसके अंदर मैं सारा थ्योरेटिकल एस्पेक्ट कवर करूंगा। खैर मैंने एक प्रैक्टिकल भी रखा है, कोशिश करूंगा उसको सेपरेट करने की, अगर नहीं हुआ तो वो इसी वीडियो का पार्ट बन जाएगा। शुरू करते हैं। Business arithmetic के अंदर सबसे पहले वर्किंग कैपिटल समझते हैं। अब तुम सोचते हो कि ये वर्किंग कैपिटल होती क्या है? भैया कार्य प्रणाली को करने के लिए लगने वाला पैसा। बिजनेस के अंदर रोजमर्रा के खर्चे हैं, कभी भैया स्टेशनरी निकलवानी है, मतलब प्रिंट आउट वगैरह निकलवाना है, कभी चाय पीने जानी है, कॉफी मशीन रखी है तो दमादम कॉफी पिए जा रहे हैं, इन सब में खर्चा लगता है, इन सब में पैसा लगता है, डे टू डे ऑपरेशंस में पैसा लगता है, उसके लिए लगती है वर्किंग कैपिटल। सो समझो यार जरा, एक गुड आइडिया है, उसके साथ well laid out implementation plan है, सब सब बढ़िया चल रहा है, लाइक बढ़िया हम इन्वेंट्री मैनेज करेंगे, बढ़िया हम रोजमर्रा पे प्रोडक्शन करेंगे, a very good idea, a very good idea. फिर a well laid out implementation plan, उसको इंप्लीमेंट करने के लिए प्लान भी बहुत अच्छा है। लेकिन वही तो दिक्कत है ना कि यहीं पे अगर सारी बातें हो जाती तो बात ही क्या थी। इसके लिए लगता है पैसा, और वो पैसा जहां से आता है वो होता है वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल क्या है? Money needed to fund the normal day to day operations of a business. जो रोजमर्रा की कार्य प्रणाली है, रोजमर्रा की कार्य प्रणाली, जो रोज होने वाले काम है, उसमें जो बिजनेस को पैसा लगेगा, खर्चा करना पड़ेगा, उसको नाम दिया जाता है वर्किंग कैपिटल। अब देखो ऑपरेटिंग साइकिल तुम्हें समझना जरूरी है अगर वर्किंग कैपिटल का सेंस बनाना है तो, क्योंकि पैसा क्यों चाहिए और किस लिए चाहिए वो पता होना जरूरी है। लॉजिक तो होना चाहिए कि क्यों पैसा चाहिए। तो देखो सबसे पहली चीज तो आपके पास मान लेते हैं स्टॉक ऑफ गुड्स है, आपके पास बढ़िया गुड्स रखें। अगर आप एक रिटेलर हो या ये बोल लेते हैं कि आप एक ट्रेडिंग बिजनेस हो जो गुड्स खरीद के बेचता है, इससे ज्यादा तुम्हारा काम नहीं है। तो क्या हुआ, तुम्हारे पास स्टॉक ऑफ गुड पड़ा हुआ है, तुम उसे मार्केट में बेचोगे। अब एक चीज, बिजनेस का पहला उसूल तुम्हें पता होना चाहिए कि जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं, बेसिकली मैं यहां पे अगर एग्जांपल लूं तो मैं होलसेलर की बात कर रहा हूं। जो होलसेलर्स होते हैं, इवन मैं उनकी बात करूं तो वो कभी भी कैश में गुड्स नहीं बेचते रिटेलर्स को। अब मैं रिटेलर्स की बात नहीं करूंगा क्योंकि वो एंड कंज्यूमर से रिलेटेड होते हैं, उनकी बात करने का कोई लॉजिक नहीं, because they never buy goods in bulk. तो जो गुड्स बल्क में लेते हैं, चाहे वो एजेंट्स हो गए चाहे वो होलसेलर हो गए, उनकी स्टोरी मैं ज्यादा अच्छे से समझा सकता हूं। तो हुआ क्या कि उनके पास स्टॉक ऑफ गुड्स पड़ा हुआ था, उन्होंने मार्केट में बेचा, so they will never sell it in cash, they will always sell it on credit. ये रूल होता है मार्केट का, उसूल होता है। Because अगर तुम रिटेलर्स को बेचते हो तो भाई वो पैसा कहां से लाएं तुम्हें इमीडिएट देने के लिए, तो वो क्या करते हैं, कंज्यूमर को बेचते हैं। जब पैसा रियलाइज होता है तो वो होलसेलर्स को देते हैं। That means whenever you are making sales as a wholesaler, जब भी बेच रहे हो, तुम्हारे लिए तुमने जिनको भी बेचा है वो बन जाएंगे डेटर।
जिनसे मे बी एक महीने, दो महीने, तीन महीने डाउन the lane तुम पैसा कवर करोगे। तुम्हें आज पैसा नहीं मिल रहा है तो वो जाके काय में कन्वर्ट होगा, फिर फ्यूदर, फ्यूदर बोल, फर्दर कैश में कन्वर्ट होगा। मतलब देयर इज अ डिफरेंस। यहां पर जो डेटर और कैश है ना, यहां पे ऑलमोस्ट तीन महीने का गैप आ गया। ऑलमोस्ट अगर मैं देखूं एक एवरेज टाइम पीरियड लेके चलूं तो, तो उस टाइम पे तुम्हें किस चीज की जरूरत होगी, पैसे की। But obviously as a trading firm as well वो लिक्विडिटी होनी चाहिए, वो कैश अवेलेबिलिटी होनी चाहिए उस ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर, सो that तुम अपना बिजनेस एज अ होलसेलर भी डे टू डे चला सको। यहां पे वर्किंग कैपिटल जरूरी है। फिर तुम पूछोगे मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है बाबा जी? मैन्युफैक्चरिंग में और स्टेप बढ़ जाती है। You have the raw material, चलो मान लेते हैं तुम्हारे पास कैश था, कैश से तुमने क्या खरीदा, रॉ मटेरियल खरीदा। आप बोलोगे बाबा जी क्रेडिट पे भी तो खरीदते हैं। बिल्कुल मेरे मुन्ना सही कह रहे हो, बिल्कुल कह रहे हो, तो चलो मैं काट देता हूं इसको, ठीक है, तुम्हारी बात मान लेता हूं कि कैश में नहीं खरीदा, रॉ मटेरियल क्रेडिट पे खरीदा। अब मेरी बात सुनना, हमारे पास रॉ मटेरियल आया, हमने उधारी पे रॉ मटेरियल खरीद लिया। रॉ मटेरियल से क्या होगा भैया, वर्क इन प्रोग्रेस होगा, मतलब कार्य प्रगति पर है, प्रोडक्शन करा जा रहा है, बनाया जा रहा है, प्रोडक्शन किया जा रहा है, उससे क्या बन के आएगा, फिनिश्ड गुड्स बन के आएंगे। यहां पे फिनिश्ड गुड्स को बेचा जाएगा, बेचने के बाद वो लोग डेटर्स बनेंगे। जब आप बेचते हो ना, जब आप किसको बेचते हो, होलसेलर्स को बेचते हो, तब भी आप क्रेडिट पे बेचते हो, डेटर्स बनाते हो आप, तीन तीन महीने बाद पैसा निकलता है। फिर भी यहां पे वापस थ्री मंथ्स का ऑलमोस्ट गैप आ रहा है, तीन महीने का गैप आ रहा है कैश में कन्वर्ट होने में। तभी कई बार ये साइकिल देखते हुए मैंने बोला भाई इसको काट दो, कैश में तो रॉ मटेरियल तुम खरीद ही नहीं सकते, तुम्हें क्रेडिट पे ही खरीदना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हारा कैश इतना readily available as a business होता ही नहीं है। हाँ, अल्टीमेटली साइकिल तो वो बनाता है कि हाँ you have the option to purchase raw material in cash only, खरीद सकते हो। इन केस अगर ये होता है कि, अ, छोटी क्वांटिटी है या ऐसा कुछ है तो you can purchase it in cash, वो हो सकता है। तो वो साइकिल तो बनाता है, लेकिन हम रॉ मटेरियल खरीदते काहे पे हैं, क्रेडिट पे खरीदते हैं। और क्यों खरीदते हैं? क्योंकि जब हम बेच क्रेडिट पे रहे हैं, जब हम बना डेटर्स रहे हैं, और अगर हम you know cash में खरीदना चालू कर दें तो हमारा डेफिसिट बढ़ना चालू हो जाएगा। कैसा? बेचा आपने काहे पे, क्रेडिट पे, उधारी पे, लेकिन आप खरीद काय में रहे रॉ मटेरियल कैश में, पैसा कहां से लाओगे? जब बेचा उधारी पे है, पैसा ही रियलाइज नहीं हुआ तो रॉ मटेरियल खरीदने जाओगे, कैश कैसे पे कर दोगे? तो बोथ वेज क्रेडिट अवेलेबिलिटी जरूरी है। और इस साइकिल को चलाने के लिए आपके पास रेगुलर मनी होना चाहिए, जिस मनी को हम बोलते हैं हमारा वर्किंग कैपिटल। कितना डिटेल समझाया मैंने तुम्हें, सो that तुम्हें कंफ्यूजन ना हो कि ये वर्किंग कैपिटल का सीन क्या है, क्योंकि आएगा तो कंफ्यूजन तो आएगा, स्पेशली वर्किंग कैपिटल को लेके, स्पेशली क्वेश्चन घुमा के आ गया तो, तो मैं एक सांस में सिंपल बता देता हूं।
वर्किंग कैपिटल का मतलब होता है वो पैसा जो आपको लिक्विडिटी में अवेलेबल करवा के रखना पड़ता है अपने पास, सो that आप डे टू डे ऑपरेशंस चला सको। क्योंकि चाहे बात आ जाए आपके गुड्स बिकने की, आपको ऑन the spot पैसा नहीं मिलता है। चाहे बात आ जाए रॉ मटेरियल की, कई बार उधारी पे गुड्स नहीं मिल पाता है, you have to purchase goods in cash. हर तैयारी के साथ रहना पड़ता है अगर आपको डे टू डे ऑपरेशंस चलाने हैं, और उन तैयारी के लिए वर्किंग कैपिटल की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। तुम्हारे जितने भी करंट एसेट्स होते हैं, सिर्फ अगर करंट एसेट्स को काउंट करो, उसमें से तुम करंट लायबिलिटीज को माइनस नहीं कर रहे हो, वो तुम्हारे हो गए ग्रॉस वर्किंग कैपिटल का part. The sum total of all current assets of the business is actually gross working capital, क्योंकि अभी तुमने उसमें से करंट लायबिलिटीज को माइनस नहीं किया, लेकिन जैसे ही तुम करंट लायबिलिटीज को माइनस कर देते हो वो बन जाता है नेट वर्किंग कैपिटल, मतलब difference between current assets and current liabilities. तुमने किया क्या, तुमने उठाया और करंट एसेट्स में से जितने तुम्हारे करंट एसेट्स हैं उनमें से पूरी करंट लायबिलिटीज को क्या कर दिया, माइनस कर दिया, और यहां तुम्हारे पास पता चल गया कि आखिर वो कितने नेट करंट एसेट्स रिमेनिंग हैं जो कि तुम वर्किंग कैपिटल की तरह यूज कर सकते हो या फिर आगे फर्दर तुम्हारे यूज में आ सकता है। अब तुम बोलो कि बाबा जी इसका मतलब क्या हुआ, थोड़ा सा डिटेल में बता दोगे तो मजा आ जाएगा, मैं वही चाहता हूं। देखो ग्रॉस वर्किंग कैपिटल क्या कहता है, तुम्हारे पास करंट एसेट्स है, कभी भी तुम्हें पैसे की रिक्वायरमेंट पड़ती है, कभी भी तुम्हारे फंड्स की रिक्वायरमेंट पड़ती है, वर्किंग कैपिटल से पैसा आ जाएगा because you have current assets. Net working capital उसमें एक स्टेप आगे जाके बोलता है, वो क्या बोलता है, सारी करंट लायबिलिटीज भी माइनस कर दो, जाने दो। दो मान लेते हैं कि तुम्हें जरूरत पड़ गई करंट लायबिलिटी को पे करने की, तो अगर वो सारी करंट लायबिलिटीज को भी माइनस कर दो, अगर उसके बाद भी पैसा बच रहा है तुम्हारे पास, that is your net working capital. वो पैसा तुम आगे कभी भी अर्जेंट कोई रिक्वायरमेंट पड़ गई, कोई खर्चा पड़ गया, कोई एक्सपेंस पड़ गया, उसमें यूज कर सकते हो। यार सोचो कितनी बड़ी बात है। तो ग्रॉस वर्किंग कैपिटल बताता है पैसा है, करंट लायबिलिटी देनी पड़ी पैसा है, कोई खर्चा करना पड़ा पैसा है, that is gross working capital. लेकिन नेट वर्किंग कैपिटल बोल देता है लायबिलिटीज पे करने के बाद भी इतना पैसा बचा है कि कोई खर्चा अगर आ जाता है उस पैसे से पे कर देंगे, because net working capital से पूरे करंट एसेट्स में से पूरी करंट लायबिलिटीज को माइनस कर दिया, उसके बाद भी पैसा बचा हुआ है। अगर खर्चा कोई और आ जाए एडिशनल, वो भी हम एज्यूम करके <laughs> पे ऑफ कर देंगे because we have that money. So यहां पे यही बोला गया। आगे बढ़ते हैं इन्वेंट्री के ऊपर। इन्वेंट्री क्या कहता है, कलेक्शन ऑफ थिंग्स है। इन्वेंट्री मतलब जो हम मेंटेन करते हैं, स्टॉक मेंटेन करते हैं, वो क्या है, कलेक्शन ऑफ थिंग्स। कौन सी थिंग्स होनी चाहिए भैया, टेंजिबल, जिनको आप देख सको, छू सको, पकड़ सको, वो टेंजिबल थिंग्स का। फिर control, to have power and ability to make somebody और something within certain limits. Basically मैं इन्वेंट्री कंट्रोल को अगर होल एज अ होल समझाऊं, यहां पे वही चीज है कि जब हम इन्वेंट्री को मैनेज करते हैं या इन्वेंट्री को कंट्रोल करते हैं तो that means हम उसे एक दायरे के अंदर लेके आते हैं कि कितनी इन्वेंट्री मेंटेन होगी, कितनी इन्वेंट्री को किस कॉन्टेक्स्ट में यूज किया जाएगा एंड कितने लिमिट्स के थ्रू उसको रखा जाएगा।
सो that business को उससे मैक्सिमम प्रॉफिट हो। एंड इसलिए मैंने इन्वेंट्री और कंट्रोल को अलग-अलग बताया। इन्वेंट्री वो है जो तुम्हारे पास एक टेंजिबल थिंग है। कंट्रोल करने का मतलब है you are managing in a context where business is at its maximum profit by having the minimal cost, क्योंकि इन्वेंट्री को मैनेज करना, इन्वेंट्री को कंट्रोल करने के लिए कॉस्टिंग लगती है, because you need to have a place, you, you know, आपके पास एक जगह होनी चाहिए, कंडीशंस होनी चाहिए, एंड you know फिर उसके बाद कितनी इन्वेंट्री मेंटेन करोगे, because बार बार आपको उसको मेंटेन करने के लिए you have to bear that transportation cost. Bar bar inventory को फिल करने के लिए ट्रांसपोर्ट कराना पड़ेगा, रॉ मटेरियल लेकर आना, आना पड़ेगा, या जो भी इन्वेंट्री मेंटेन करे हो। So there are so much of complexities, इसलिए ये इन्वेंट्री कंट्रोल या इन्वेंट्री मैनेजमेंट होना जरूरी है। Now let's talk about the components aspects of inventory management. आखिर इन्वेंट्री को कैसे मैनेज किया जाता है? देखो यार, बिजनेस के लिए इन्वेंट्री एक बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्सिटी है। The reason being because अगर वो प्रॉपर इन्वेंट्री मैनेजमेंट नहीं है, बिजनेस को बहुत हैवी कॉस्ट इनकर करनी पड़ सकती है, and that too at the most, अगर मैं सॉरी मैं ऐसे बोल रहा हूं, but to the most useless part, because business के लिए हर वो एक रुपया बचाना पर यूनिट बहुत जरूरी होता है if they have to keep a check on their profits, they have to earn maximum amount of profits, and उसके लिए इन्वेंट्री मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये उन बिजनेसेस से पूछो जैसे अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, you know बड़े-बड़े बिजनेस हाउसेस जिनके लिए वो इन्वेंट्री मैनेजमेंट सब कुछ है, you know to deliver the product right on time, वहां पे इन्वेंट्री मैनेजमेंट बहुत मैटर कर जाता है। सो स्टॉक कीपिंग यूनिट सबसे पहले क्या कहता है? Basically, each and every item in the inventory is to be identified with a unique code which signifies certain aspect of the item. चाहे इलेक्ट्रॉनिक आइटम हो, मैं तो अमेजन वेयरहाउस की बात करता हूं, चाहे कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम हो, चाहे कोई ग्रोसरी आइटम हो, चाहे वो डेली यूज आइटम हो, इन सबको क्या किया जाता है, स्टॉक कीपिंग यूनिट के तहत डिवाइड कर दिया जाता है। कैसे? Giving item in the inventory to be identified with a unique code. एक अल्फा न्यूमेरिक कोड दे दिया जाता है, एक यूनिक कोड दे दिया जाता है जिससे उसको आइडेंटिफाई किया जा सके वहां पे जो वर्कर्स काम कर रहे हैं। Uh, can be colour, size, weight और एनी अदर characteristics, किसी के भी बेसिस पे वो यूनिक कोड दे दो। इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स के अंदर कितने सारे आते हैं, ग्रोसरीज के अंदर कितने सारे आते हैं, उसको आपको किसी तरीके से तो क्वांटिफाई करना पड़ेगा, मतलब किसी तरह से यूनिक तो करना पड़ेगा, यूनिक आइडेंटिटी तो देनी पड़ेगी, वो इसके अंदर किया जाता है। Then, uh, S K U मतलब स्टॉक कीपिंग यूनिट की बात कर रहा हूं, is the very basic unit of the data. मतलब ये एक बहुत बेसिक सा नॉर्म है जो करना जरूरी है ताकि जो इतनी अच्छी खासी पाइल्ड अप इन्वेंट्री है, मैं तो अमेजन की बात कर रहा हूं, यहां तो कंपनीज की बात होती है, जो एक कंपनी जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, जो चीजें मैन्युफैक्चर कर रही है, उसको जो डेटा मेंटेन करना है उसके लिए ये एक बहुत बेसिक चीज है। And further manipulation for deriving meaningful statistics and decision making, ये यूज किया जाता है। जो बेसिक एसकेयू है, स्टॉक कीपिंग यूनिट है, इसको आगे यूज किया जाता है for further decision makings, for further calculation of stats, जो कि बिजनेस को हेल्प करते हैं how they have to manage their inventory. देखो यार, मैं तुम्हें अगर इन्वेंट्री का कोई भी एस्पेक्ट समझाना चालू करूं, तुम तब तक डिटेल नहीं समझ सकते जब तक तुम्हें यह समझ में नहीं आ जाए when it comes to inventory management for any business ना, अबे बहुत सारी चीजें मेंटेन करने को होती है, सिर्फ एक चीज थोड़ा है।
When they have to manage the inventory there are so many things. Balance sheet में तो क्या दिखा लिखा देख लिया, या इन्वेंट्री में तो क्या लिखा देख लिया बैलेंस शीट के हेड के अंदर एसेट साइड पे कि इन्वेंट्री है। अकाउंटिंग में तो इन्वेंट्री है और उसकी एक प्राइसिंग है, या उसका एक बेसिकली फिगर दिया हुआ है कि that is the amount of total inventory, लेकिन उसके पीछे के केस तुम्हें पता ही नहीं है। उसको कहा जाता है motley crowd. Exhibiting great diversity of elements, the treatment of each class will be different. Motley crowd पता है कहता क्या है? सिंपल सी शब्दावली है कि इसके अंदर अगर इन्वेंट्री की बात भी कर लूं तो तुम्हें कितनी सारी चीजें मिल जाएंगी। रॉ मटेरियल है, पैकेजिंग मटेरियल है, स्पेयर पार्ट्स है और सेमी फिनिश्ड गुड्स हैं। लाइक ये तो मैंने कुछ ही एग्जांपल दिए कि आखिर कितनी सारी चीजें सिर्फ एक टर्म इन्वेंट्री के अंदर आ गई। तो जब इतने सारे डाइवर्सिफिकेशंस हैं, उस सबको कॉन्टेक्स्ट में क्या बोला जाता है? Motley crowd. That there are so many things जो कि आपको अकाउंटिंग में नहीं दिखती है, जो कि आपको बैलेंस शीट में देखने को नहीं मिलती है, but they exist. That is motley crowd. Then comes space. अब यार बिजनेस के अंदर अगर इन्वेंट्री मैनेज हो रहा है तो कुछ बहुत अच्छा खासा स्पेस घेरती है, तो कुछ बहुत छोटा स्पेस घेरती है, उसके बेसिस पे उनकी मॉनेटरी वैल्यू भी कई बार है, वो मैं आगे बताऊंगा। Space requirement for all items will not be identical, neither proportionate relationship with the cost. उनकी कोई प्रोपोर्शनेट रिलेशनशिप नहीं होता कि बड़ा है तो बहुत ही महंगा होगा, छोटा है तो बहुत ही सस्ता होगा, नहीं, ऐसा नहीं होता है। उनका कोई ऐसा प्रोपोर्शनेट रिलेशनशिप भी नहीं है जितना वो स्पेस घेर रहे हैं उसके हिसाब से। There can be many bulky items with low values. भैया बहुत सारे ऐसे आइटम्स हो सकते हैं कि देखने में बहुत बल्की हैं but they don't carry that much amount of value. जैसे पैकेजिंग मटेरियल्स की बात करते हैं, वो देखने में बल्की होते हैं बट क्या उनकी उतनी कॉस्टिंग होती है? बिल्कुल भी नहीं। And then as well as high value items with low volume. काफी हाई वैल्यू आइटम्स होते हैं जिनकी वैल्यू यानी प्राइसिंग बहुत हाई है, कॉस्टिंग बहुत हाई है, बट उनका जो वॉल्यूम है, उनका जो स्पेस जो वो घेरते हैं इन्वेंट्री के अंदर, वो बहुत ही छोटा सा है। इसी से फोर्थ पॉइंट निकलता है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं कि वैल्यू की बात कर लें तो जितने भी एस के यूज होते हैं वो सारे के सारे के सेम वैल्यू हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। आ, तुम ये सोच के बैठे हो कि जितने भी इन्वेंट्री के अंदर you know manage होते हैं items, they carry the same value, that is just not possible. सबकी वैल्यूज डिफरेंट होती हैं अकॉर्डिंग टू their usage. अब यार लीड टाइम क्या है? देखो भाई, प्रोडक्शन इनिशिएट होने से लेकर प्रोडक्शन कंप्लीट होने तक एक पूरा प्रोसेस होता है। अगर किसी भी प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, प्रोडक्शन इनिशिएट हो रहा है, शुरुआत हो रही है, और कब जाके प्रोडक्शन कंप्लीट होगा, एक पूरी ऑपरेटिंग साइकिल होती है, और उसके बीच का जो टाइमिंग होता है वो लीड टाइम होता है। नाउ ये जो है ये कंबाइंड इफेक्ट होता है ऑफ these factors like ये जो कितना बड़ा प्रोडक्शन साइकिल होगा, कितने टाइम में कंप्लीट होगा, कितने टाइम ये लीड टाइम कितना बड़ा होगा, ये किस पे डिपेंड करता है? स्टैंडर्ड और स्पेशल रॉ मटेरियल। क्या स्टैंडर्ड रॉ मटेरियल है, जल्दी कंप्लीट होगा, लेकिन क्या कॉम्प्लेक्स और स्पेशल रॉ मटेरियल है, टाइम ज्यादा लगेगा because complexity is involve. Then प्रोसेसिंग टाइम, कितना प्रोसेसिंग टाइम लग रहा है, कितना टोटल हर चीज़ को फिल्टर आउट होने में, फाइनल फिनिश प्रोडक्ट पहुँचने में कितना प्रोसेसिंग टाइम है, कितना स्टेजेस इन्वॉल्व है, उससे भी फैक्टर पड़ता है। नाउ शेड्यूलिंग ऑफ मशीन्स, कैसे मशीन शेड्यूल की जाती है, कैसे ऑपरेशंस कंडक्ट किए जाते हैं एटसेट्रा, उससे फर्क पड़ता है। Makes up the lead time for an item, इससे पता चलता है कि प्रोडक्शन इनिशिएट होने से प्रोडक्शन एंड होने तक कितना टोटल टाइम लगता है, and that is considered as lead time. Now come seasonality of supply. अब इसका मतलब क्या हुआ, काफी सारे ऐसे गुड्स होते हैं जो कि स्पेसिफिक सीजन से रिलेटेड होते हैं, इसी के बारे में बात करें। If an item is an agricultural product the supply would be seasonal. Obviously अगर एक एग्रीकल्चरल आइटम है तो उसकी एक सीजनल सप्लाई होगी, उससे भी एस के यूज काफी इफेक्ट होते हैं कि आप आखिर स्टॉक कितना, कैसे क्या कीप कर रहे हो, कैसे रख रहे हो। This plays an important role in designing the inventory control system. ये बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल डिफाइन करता है इन कीपिंग द स्टॉक, कैसे उसको आप डिफाइन करोगे, कैसे उसको मैनेज करोगे। And then come shelf life. अब शेल्फ लाइफ सुनो, perishable in nature calls for special storage conditions and equipment. Basically इसमें क्या होता है, मैं तुम्हें कैसे बताऊं, सिंपल सी बात है, आइसक्रीम जैसी चीज़ ले लो जो पेरिशेबल आइटम्स है, जिनको स्पेसिफिक कंडीशन चाहिए रहती है, या इवन वेजिटेबल्स वगैरह भी ले लो, फ्रूट्स वगैरह भी ले लो, मिल्क वगैरह ले लो, जितने भी ऐसे प्रोडक्ट आते हैं, डेयरी प्रोडक्ट सारे उठा लो तुम तो, मैं तो ये कहता हूँ इनकी एक शेल्फ लाइफ होती है। सो, ये क्या डिमांड करते हैं, calls for special storage conditions या इक्विपमेंट उनको चाहिए होता है। सो, बेसिकली बात क्या कर रहे हैं अपन, कोल्ड स्टोरेज और फ्रीजर की यहाँ पे। So we basically need cold storage और फ्रीजर, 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 फ्रीजर की जरूरत पड़ती है। Similarly some of the manufactured food और मेडिसिन प्रोड्यूस्ड हैव एक्सपायरी. काफ़ी सारे ऐसे मेडिसिन्स होते हैं या ऐसे फूड आइटम्स होते हैं, जैसे वो पैक्ड फूड आइटम्स होते हैं, तुमने पैकेज फूड वगैरह खाया होगा तो आ, उनकी भी एक्सपायरी होती है। आजकल नए तरह के प्रोडक्ट्स आते हैं, छः महीने तक चलते हैं वो, बिल्कुल सब्जी बनी हुई आती है, सील पैक्ड आती है, गर्म पानी में डालो, उबालो उसको, मतलब पैक्ड ही वैसा का वैसे ही, और फिर उसको फाड़ के गर्म करके खा लो, मतलब गर्म हो गया वैसा का वैसे ही खा लो। तो वो वाले फूड्स की बात करें, मेडिसिन की बात करें, इनकी एक्सपायरी होती है, वो भी आपको देख के चलना है। साथ में दीज हैव फाइनेंशियल इंप्लीकेशंस. अगर आप इनको स्टॉक रखते हो, स्टॉक कीपिंग यूनिट्स हैं अगर ये आपकी, इनका आप स्टॉक लेके चलते हो, इनके फाइनेंशियल इंप्लीकेशंस हैं, because these are not just you know getting into the space, ये सिर्फ जगह नहीं घेर रही हैं, साथ में इनको, इनके लिए जो फ्रीजर्स चल रहे हैं, जो स्टोरेज कंडीशंस मेंटेन कर रहे हैं, उसमें भी आपका पैसा लग रहा है। चलो यार सेफ्टी एस्पेक्ट को पढ़ते हैं। अब मैं कैसे बताऊं, सिंपल सी बात है, आपको स्टॉक कीपिंग यूनिट के लिए एडिशनल एफर्ट्स लेने पड़ेंगे अगर आपका प्रोडक्ट हैजार्डियस है तो, यानी hazardous in nature needs special precautions to be taken in the storage. And ये सारी चीजें जितने मैं तुम्हें यूनिक पॉइंट्स बता रहा हूं, it adds up to the costing of the business. Then comes obsolescence due to Advancement in the technology, BlackBerry के साथ दिक्कत यही हुई। कभी उसका तुम स्टोरी निकाल के देखोगे तो जो स्टॉक पाइलअप था उसी ने उसको मरवा दिया। मतलब वो इतना ज़्यादा कभी एडवांसमेंट कर ही नहीं पाए, uh, with the passage of time, और उनका स्टॉक पाइलअप होता रहा। एकदम से पहले सेल्स बहुत ज़्यादा थी और एकदम से जो बिक्री कम हुई वो समझ ही नहीं पाए वो स्टॉक के साथ क्या करें, एंड वो उस लूप में फंस गए and they lost the market. So due to advancement in technology certain items may not be used and their demand drops off, and वो हमेशा शेल्फ पे रखे रह जाते हैं, स्टॉक में रखे रह जाते हैं, and they are never being used. BlackBerry as an example.